हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, welcome to my channel learning is fun, where learning is actually fun. आज इस सीरीज़ में मेरे पास आपके लिए एक स्टोरी है अकबर और बीरबल की। ये दोनों नाम हमेशा ही एक साथ आते हैं। तो आज हम आपको अकबर और बीरबल के एक बहुत INTERESTING STORIES सुनाने जा रहे हैं। तो बच्चों, आप लोग तैयार हैं? सो बच्चों, let's go. राज्य के कौवों की गिनती। एक दिन राजा अकबर और बीरबल राजमहल के बगीचे में टहल रहे थे। बहुत ही सुंदर सुबह थी। कई तरह के पंछी चहक रहे थे। वहीं तालाब के पास बहुत सारे कौवे भी आसपास उड़ रहे थे। उन कौवों को देखते ही बादशाह अकबर के मन में एक सवाल उत्पन्न हुआ। उनके मन में यह सवाल आया कि उनके राज्य में कुल कितने कौवे होंगे। बीरबल तो उनके साथ ही बगीचे में टहल रहे थे, तो राजा अकबर ने बीरबल से ही सवाल कर डाला और पूछा।
बताओ बीरबल, आखिर तुम्हारे राज्य में कितने कौवे हैं? तुम तो बड़े चतुर हो, तुम्हें हर सवाल का उत्तर पता होता है।
यह सुनते ही चालाक बीरबल ने तुरंत उत्तर दिया।
महाराज, हमारे राज्य में कुल 95,463 कौवे हैं। आप चाहें तो गिनती करवा सकते हैं।
महाराज अकबर इतनी तेजी से दिए हुए उत्तर को सुनकर हक्के बक्के रह गए और उन्होंने बीरबल की परीक्षा लेने की सोची। महाराज ने बीरबल से दोबारा सवाल किया।
अगर तुम्हारी गणना के अनुसार कौवे ज्यादा हुए तो?
बिना किसी संकोच बीरबल बोले।
हो सकता है महाराज, किसी पड़ोसी राज्य के कौवे हमारे राज्य में घूमने आए हों।
राजा फिर बोले।
और अगर गिनती में कम कौवे हुए तो?
बीरबल ने फिर तपाक से उत्तर दिया।
महाराज, हो सकता है हमारे राज्य में कुछ कौवे अपने किसी अन्य राज्यों के रिश्तेदारों के यहाँ घूमने गए हों।
यह सुन अकबर बेहद खुश हुए,
<laughs> वाह बीरबल वाह!
क्योंकि बीरबल ने अपनी चतुराई से एक बार फिर साबित कर दिया कि वह सबसे बुद्धिमान और सबसे बलवान है।
बच्चों, कहानी मज़ेदार थी ना? इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? प्रश्न भले ही कितने मुश्किल क्यों ना हो, बिना घबराए बुद्धि व चतुराई से काम लेना चाहिए। दुनिया का कोई ऐसा सवाल नहीं है बच्चों जिसका जवाब आपके पास ना हो। बस ज़रूरत है तो विवेक, धैर्य व बुद्धि की। तो प्रॉमिस कीजिए आप कभी भी किसी भी विपदा में घबराएंगे नहीं, किसी भी मुश्किल सवाल से घबराएंगे नहीं। बस अपना विवेक, धैर्य और बुद्धि से जवाब देंगे। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी।